जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, मैं विराट चौधरी, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल foji maths academy में। दोस्तों आज का वीडियो स्पेशली कि इस बार 90 पार। बहुत सारे बच्चे मेरे से बोल रहे हैं, जो नए बच्चे जुड़ रहे हैं कि सर कैसे तैयारी करें, कैसे तैयारी करें कि ताकि हमारे इतने अच्छे नंबर आते हैं। बहुत सारे बच्चे जब मॉडल पेपर दे रहे हैं या कहीं ना कहीं टेस्ट सीरीज दे रहे हैं, कहीं ना कहीं old paper दे रहे हैं, उनके 50 से प्लस नंबर नहीं आ रहे। ये आपके साथ भी हो रहा होगा, गारंटी है मेरी आपके साथ में ऐसा हो रहा है कि आप जो मॉडल पेपर अभी दे रहे हो 50 नंबर, पैंसठ नंबर, पैंसठ तो बहुत रेयर के आ रहे हैं, 50, 55, 40 के अंदर अंदर नंबर आ रहे हैं, इससे ऊपर नंबर नहीं आ रहे हैं उनके, जबकि वो नेगेटिव मार्किंग भी नहीं कर रहे हैं अपने आप को, पूरा सेफ प्ले करके भी उनके इतने नंबर नहीं आ रहे। फिर भी वो जब देखते हैं थंबनेल या कुछ भी ऐसा कि इस बार 90 पार, 90 पार होगा तभी आपका नंबर आएगा, यानी 85 के आसपास आपका स्कोर चाहिए अगर नेगेटिव मार्किंग नहीं रही दोस्तों। क्योंकि कंपटीशन की जो तैयारी करने वाले बच्चे हैं ना, उन्होंने किताबों के रंग ही अलग कर दिए हैं, ठीक है। उस किताब के पेज वाइट था, वो ब्लू ब्लू कलर का हो गया, उन्होंने इतने वहाँ पे अपने हाथ घिस दिए हैं, पेन घिस दिए हैं। तो इसलिए अब आपको भी अगर इतने नंबर चाहिए, आपको भी ये सब चाहिए, तो मैं आपको बताऊं कैसे तैयारी करनी है। वैसे ही तैयारी करनी पड़ेगी, ऐसे बात सिर्फ नाम कर लेने से कि मैं SSC GD की तैयारी कर रहा हूँ या Army की तैयारी कर रहा हूँ, नंबर नहीं आता बेटा। नंबर तब आता है, उसके लिए मेहनत लगती है और तगड़ी वाली मेहनत लगती है, तब ये नंबर आते हैं, ऐसे ही नंबर नहीं आते। अब जो बच्चों के बोल रहे हैं, जो बच्चे मेरे को बोल रहे हैं, बहुत सारे बच्चे बोल रहे हैं सर हमारे 50 नंबर आ रहे हैं मॉडल पेपर में, 55 नंबर आ रहे हैं या 60 आ रहे हैं, तो 80-90 नंबर कैसे आएंगे। दोस्तों छोटा सा बच्चा जब जन्म लेता है ना, उसी दिन वो चलने नहीं लग जाता, पहले वो घुटनों पे चलता है, फिर वो खड़ा होकर चलता है। तो अभी आप घुटनों पे चल रहे हो, अभी आप इस कंपटीशन की लाइन में आए हो, अभी आप घुटनों पे चल रहे हो, लेकिन अगर आपने मेहनत की तो आप एक दिन दौड़ोगे भी। कैसे दौड़ोगे? अभी आपके पास में समय है 4 महीना, 4 महीने का समय कम नहीं होता, तो 4 महीने के अंदर अंदर आप पूरी दुनिया बदल सकते हो। 4 महीने का टाइम बहुत होता है। मैंने खुद ने बोला है कि SSC GD की मैंने तैयारी केवल 35 डेज की है, और 35 डेज अभी भी मैं आपके साथ में तैयारी करके आप बोलोगे उतने नंबर ला के दिखा सकता हूँ विथ ड्यूटी, यानी ड्यूटी के टाइम पर भी मैं आपके बराबर नंबर ला सकता हूँ, इतनी मेरी गारंटी है। तैयारी करने का आप में जुनून होना चाहिए, बस तैयारी कैसे करनी ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। होता क्या, कुछ बच्चे अभी 50 नंबर देख के मायूस हो रहे हैं, अरे नहीं, अभी आप अभी आए हो 50 नंबर ही आपके कम नहीं है, अभी 4 महीने हैं, 4 महीनों में 30 नंबर और बढ़ाने। आप सोचो बिना तैयारी या थोड़ी बहुत तैयारी से आपके 50 नंबर आ रहे हैं, तो अगर आप तैयारी कर लोगे तो कितने नंबर आएंगे। तो अभी आपके अगर 50 नंबर आ रहे हैं तो कोई संदेह नहीं है, आपके बेस्ट है 50 नंबर, इसमें कोई शक नहीं है, ठीक है। जो आपसे पुराने वाले हैं उनके 70-80 नंबर आ रहे होंगे, अरे तो वो बहुत पहले से तैयारी कर रहे हैं, लेकिन अगर आपको उनको हिट करना तो आपको उनसे ज़्यादा पढ़ना पड़ेगा। मैं ये नहीं बोलता कि आप 4 घंटे पढ़ के 80 नंबर नहीं या 90 नंबर ले, नहीं, कतई नहीं बोलता मैं तो ये। मैं तो ये बोलता हूँ जितना पढ़ सकते हो, जितना दिल करे, जितनी आपकी क्षमता है, जितने आप किताब के अंदर अपना सर खपा सकते हो उतना पढ़ो। जितना इस मोबाइल से दूर रहोगे, पढ़ने के अलावा मोबाइल को काम में नहीं लेना है। सोना बाबू आबू को अभी कुछ दिन के लिए छोड़ देना है, बाद में जब नंबर आ जाए SSC GD में फिर वापस शुरू कर लेना है। उनको बोल दो अभी कुछ दिन के लिए पूर्ण विराम है, जब हमारा सिलेक्शन हो जाएगा उसके बाद में पूर्ण विराम को हटा के नया पैसे शुरू कर देंगे डॉट मार्क लगा के, ठीक है। तो इसलिए अभी आपको तैयारी करने के लिए मैं कतई नहीं बोलता कि चार घंटे पढ़ के बेटा नंबर ले आएगा, कदा ना लाएगा। चार घंटा पढ़ के घंटा नंबर नहीं आता SSC GD में। SSC GD आईपीएस से कम ना है, आईपीएस के ऑफिसर में जितनी मेहनत लगती है ना उतनी SSC gd के पेपर वाले बच्चे भी करते हैं। क्यों करते हैं? वो भी बारह घंटे पढ़ते हैं, ये भी बारह घंटा पढ़ते हैं, लेकिन रीजन क्या है कि जो SSC gd की जो बच्चे तैयारी करते हैं उनका दिमाग थोड़ा सा बड़ा होता है, कम याद होता है, कम कैचअप होता है, मैथ कम समझ में आती है, जीके कम समझ में आती है, क्योंकि बचपन से मेहनत नहीं की हुई है। अभी कंपटीशन में उतरे हैं तब उनको आंखें खुली है कि अब मेरे को मेहनत करनी है, अब मेरे को जॉब चाहिए, अब मेरे को फौजी बनना है, ये सपने अब साकार करने हैं। तो ये अब साकार करने हैं तो उसके लिए क्या करना है, उसके लिए मेहनत करनी पड़ेगी। दस घंटा, बारह घंटा, चौदह घंटा नहीं, टाइम नहीं देखना है। मैं आपको कई बार बोल दिया, जितनी देर पढ़ना है अच्छे से पढ़ना है, चाहे आप एक घंटा पढ़ो, दस घंटे पढ़ो, पाँच घंटे पढ़ो, समय मैं नहीं बता रहा आप इतनी देर पढ़ो। लेकिन सबसे खास बात यह है कि कंटिन्यूटी, कंटिन्यूटी आप में सदैव होनी चाहिए। पढ़ना हमेशा हर रोज़ है, हर एक सब्जेक्ट को हर रोज़ पढ़ना है, कंटिन्यूटी मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है। उसके बाद में आपका दिल होना चाहिए पढ़ाई करने के लिए, आपका सपना होना चाहिए कि मुझे फौजी बनना। बेटा तैयारी करने का नाम नहीं करना, तैयारी करना तो तैयारी करना। माँ बाप को आपसे आस उम्मीद कर लेते हैं तो उनकी उम्मीदों को पूरा करना, साकार करना है तो तैयारी का नाम नहीं करना है, तैयारी रियल में करनी है। और तैयारी रियल में करने के लिए क्या करना है अब मैं आपको बता रहा हूँ। मैंने कई बार वीडियो में बताया कि किस प्रकार पढ़े, स्ट्रेटजी बताई, तो मैं आपको SSC GD की छोटी सी एक प्लान बताता हूँ आपको किस प्रकार पढ़ना है। दोस्तों जो सब्जेक्ट सबसे कमज़ोर है अभी उस सब्जेक्ट को सबसे ज़्यादा टाइम देना है, और जो सब्जेक्ट सबसे अच्छा है उसको सबसे कम टाइम देना इस समय। जो सबसे कमज़ोर समय है उसको उस टाइम पढ़ना है जब आपका पढ़ने का दिल सबसे ज़्यादा हो, यानी सुबह के टाइम कई बच्चों का ज़्यादा दिल होता है, कईयों का रात में होता है। तो आपका, मैं ये नहीं बोलता सुबह चार बजे उठ जाओ, तीन बजे उठ जाओ, नहीं, नींद भी लेनी है। तो आपको जो टाइम सूटेबल रहे उस टाइम, यानी सबसे अच्छा जब आपका दिल करे तब आपको उस सब्जेक्ट को पढ़ना जो आपका सबसे कमज़ोर है, और सबसे अच्छा है उसको उस समय पढ़ना जब आपका दिल ना करे। क्यों? क्योंकि जब दिल नहीं करेगा और सब्जेक्ट आपकी पकड़ का होगा या सब्जेक्ट आपका फेवरेट होगा तो अपने आप दिल करने लग जाएगा और आप पढ़ने लग जाओगे। तो इस बात का विशेष ध्यान रखें कि सबसे पहले कौन सा सब्जेक्ट पढ़ना है, जो कम आपको पसंद है उसको उस समय पढ़ना जब आपका दिल बहुत ज़्यादा हो। तो जब बहुत ज़्यादा दिल होगा और वो कमज़ोर सब्जेक्ट होगा आपको, तो आप उसको भी अपने लेवल में ले आओगे, उसको भी इंटरेस्ट से पढ़ोगे तो धीरे धीरे उस चीज़ें सीख जाओगे, चाहे मैथ हो, रीजनिंग हो, चाहे जीके हो। आपको अपने से डिसाइड करना कि आपका सबसे हार्ड सब्जेक्ट कौन सा है। फिर बाद में बात आती है कि जब आपका दिल नहीं करे, यानी पूरा दिन हो गया, चलो पढ़ते पढ़ते बोर हो गया, तो उसके बाद में जो आपकी जिस सब्जेक्ट में रुचि है उसकी बुक उठानी है और उसको पढ़ना है। उससे क्या होगा कि आपका वो रुचि प्रधान सब्जेक्ट आपको अपने आप आकर्षित कर लेगा अपनी तरफ और अपने आप आपको पढ़ाई में लगा देगा। इसीलिए इस बात का विशेष ध्यान रखें कि समय ना देखें कब पढ़ना है कब नहीं पढ़ना है, लेकिन पढ़ते रहना, जितना भी पढ़ना है अच्छे से पढ़ना है और दिल लगा के पढ़ना है। ये नहीं कहता कि मैं चार घंटे पढ़ो, पाँच घंटे, किसी दिन दिल कम है कम पढ़ लो, किसी दिन दिल ज़्यादा है तो आठ दस घंटे पंद्रह घंटे भी मीटर खींच दो, किसी दिन दिल नहीं कर रहा कोई बात नहीं, नहीं पढ़ो, घूम के आ जाओ, लेकिन खाली बैठ के सोना नहीं है। सोने का एक फिक्स शेड्यूल ही होना चाहिए। ये नहीं कि आज दिल नहीं कर रहा मैं बारह घंटे सो जाऊँ। होता क्या कि एक दिन आप बारह घंटे सो गए ना, अगले दिन भी आपका शरीर बोलेगा सो जा बेटा बारह घंटे, ठीक है। तो सोना नहीं है उस दिन भी, अगर पढ़ाई करने का दिल नहीं कर रहा सोना नहीं है, कहीं घूमने जाना है, बाहर जाना है, खेलना कूदना है, लेकिन सोना नहीं है, क्योंकि सो नींद ऐसी चीज़ है अगर आप बारह घंटे नींद लेने लग जाओगे, आपका शरीर उसके सूटेबल हो जाएगा कि बारह घंटे नींद दे मुझे। आप आठ घंटे नींद लेने लग जाओगे, आपका शरीर उसके सूटेबल हो जाएगा कि आप आठ घंटे नींद दे मुझे। इसलिए सबसे पहले आपको ध्यान रखना है कि सोना केवल उतना ही है, आठ दस घंटे या छः घंटे, सात घंटे, सोना उतना ही है। चाहिए आपको पढ़ने का दिल नहीं कर रहा, लेकिन सोना नहीं है। भले कुछ भी करो, गेम खेलो, कुछ भी करो, लेकिन सोना नहीं है, क्योंकि नींद ऐसी चीज़ है कि अगर आपने एक बार अपने शरीर को आठ आठ दस दस घंटे नींद लेने लगे तो परमानेंट ही आठ दस घंटे नींद लेनी पड़ेगी। इसके लिए सबसे पहले आपको नींद को ही त्यागना है। भले आपका पढ़ने का दिल नहीं करे, आप बाहर चले जाओ, कहीं घूम आओ फिर आओ, लेकिन इस बात का विशेष ध्यान रखना। इसलिए जब भी तैयारी करो पहले तो टाइम नहीं देखना कितने घंटे, किसी दिन दिल नहीं करता आठ घंटे भी पढ़ लो, किसी दिन दिल करता है बारह घंटे पढ़ लो, पंद्रह घंटे पढ़ लो, पूरी रात पढ़ लो, दिन पढ़ लो, जब दिल करे सो जाओ, लेकिन पढ़ना ऐसे है बिल्कुल पागल होके, ताकि नंबर पक्का आ जाए, और इस प्रकार ही पढ़ना है, ठीक है। तो आपका नंबर पक्का आ जाएगा हंड्रेड परसेंट।
तो इस बात
का विशेष ध्यान रखना आपको कि पढ़ते टाइम ये कान खोल के सुन लीजिए कि कोई समय नहीं देखना है, जब भी दिल ना करे, लेकिन सोना नहीं है, नींद को त्याग देना अभी से, सोना बंद करना है। पाँच छः घंटे ही सोना है, इससे ज़्यादा नहीं सोना है। अगर दिन में सोते हो तो पाँच दस मिनट, आधा घंटा, एक घंटा अगर सोते हो कोई बात नहीं, सो जाओ, लेकिन पढ़ो, दिल से पढ़ो, अच्छे से पढ़ो, ताकि याद हो। ये नहीं मजबूर करे आपको कोई, मजबूर किया हुआ लगाया हुआ कुत्ता कितनी देर लगेगा, ज़्यादा देर नहीं लगेगा। इसलिए मजबूर होकर नहीं पढ़ना, दिल से पढ़ना है, ताकि आपका नंबर हो, आपके माँ बाप का नाम रोशन हो, आप फौजी बन जाओ, आपका भी नाम रोशन हो। इसलिए सबसे जो मुख्य बात है मैं आपको बता दिया हूँ, सबसे मुख्य बात यही है, क्या करना आपको, पढ़ना है, दिल से पढ़ना। किसी दिन बारह घंटे, किसी दिन पंद्रह घंटे, किसी दिन पाँच घंटे भी पढ़ना है, लेकिन पाँच घंटे भी जिस दिन पढ़ते हो उस दिन सोना नहीं है। अगर एक बार सो लिया ना टाइम, एक बार सोने का टाइम जो फिक्स कर दिया उसी टाइम में सोना है। अगर आप उसके अलावा एक्स्ट्रा सोने लग गए तो हर रोज़ आपका शरीर नींद मांगने लग जाएगा। इस बात का विशेष ध्यान रखें। जय हिंद, जय भारत।